Hello guys welcome to my channel autism and music मैं हूं Komal Thakur parenting and autistic child और जैसा कि कमेंट में मैंने मेंशन किया था नेक्स्ट वीडियो ये वाला जो वीडियो है वो क्वेश्चन आंसरिंग का ही वीडियो होगा। देर न करते हुए मैं चाहती हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स हम लोग कवर करें। तो फर्स्ट कमेंट है गाइस ये जो मैंने कमेंट सेलेक्ट किया है ये इसलिए किया है गाइस कि बहुत सारे पेरेंट्स को बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न है किसमें virtual autism और adhd में। इवन क्लासिकल autism में भी ये तीनों चीज़ों को लोग मिक्स कर रहे हैं और समटाइम adhd और क्लासिकल autism को वो लोग virtual autism समझ रहे हैं। तो यहाँ पे मैं इसको डिस्कस नहीं करूँगी क्योंकि virtual autism पे जस्ट लास्ट वीक रिसेंटली मैंने टू वीडियोस बनाए हुए हैं, डिटेल में बनाए हुए हैं। अगर उन टू वीडियोस को आप 100% बिना स्किप करते हुए देखते हैं तो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा आपको कि virtual autism है, adhd है या फिर क्लासिकल autism है। हालांकि virtual autism के ऊपर जो मैंने वीडियोस बनाए हैं वहाँ पे भी कुछ पेरेंट्स ने थोड़ा सा ना रॉन्ग प्रेडिक्शन की है और वो इसलिए हुआ क्योंकि आपने वो वीडियो स्किप करके देखे हैं, इसलिए वो जो है वो मुझे आ, मैंने देखा कि वहाँ पे भी आप गलत समझ रहे हैं उन चीज़ों को। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि जब पर्टिकुलरली virtual autism की आप चाह रहे हैं कि मैं ये समझूं कि मेरे बच्चे को कौन सा डिसऑर्डर है, वर्चुअल है या क्लासिकल है या adhd है, तो प्लीज़ उन वीडियोस को बिना स्किप करके देखिए। सो, ये इसका एक एग्जांपल यहाँ पे ये भी है, मैं आपको ये कमेंट इसी से रिलेटेड है फर्स्ट। हेलो कोमल जी, uh, आज मैं बहुत परेशान परेशानी के साथ ये मैसेज आपको कर रही हूँ। मेरा बेटा सात साल का है, उसे virtual autism है, वो स्कूल जाता है। पहले सब ठीक था, अब दिन uh, अब जो है वो स्कूल से कंप्लेंट्स आ रही हैं और वो पेंसिल रबर यानी कि वो च्यू करता है, यानी कि ओरल सेंसरी इशूज़ उसको हैं। उसका स्कूल टाइमिंग है सुबह आठ बजे से लेके तीन बजे तक। तो वो यही पूछ रही हैं कि क्या उसका हाफ टाइम करना चाहिए या फुल टाइम करना चाहिए या फिर घर पे ही मुझे उसको थेरेपी देनी चाहिए। इवन वो ये भी देख रही हैं कि क्या उसे स्कूल से निकाल लेना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने इनको फिर ये जब कमेंट आया तो मैंने इनको एक और चीज़ पूछी कि आ, क्या आपने डायग्नोसिस कराया है कि आपके बच्चे को virtual autism है, तो आप आपको कैसे कंफर्म हुआ कि virtual autism है। और आ, मैंने उनसे कुछ और डिटेल भी मांगी थी कि और क्या डिटेल्स हैं, थोड़ा सा शेयर कीजिए। सो, उसके बाद इनका रिप्लाई आया, मैम उसे थेरेपिस्ट ने adhd डायग्नोज किया था। तो ये मैंने पहले ही प्रिडिक्ट कर लिया था कि वर्चुअल नहीं है, adhd है, दैट्स वाई मैंने इनको ये दोबारा से पूछा था। आ, तो यहाँ पे देखिए जो इसको डायग्नोसिस मिला है बच्चे को वो बिल्कुल सही मिला है। ये virtual autism का केस नहीं है, ये adhd का केस है। सो, इसमें यहाँ पे आप देखिए कि स्कूल में सोशलाइजेशन थोड़ा अच्छा है और ये बोल रही हैं कि आ, स्कूल में वो बच्चों को हिटिंग करता है, धक्का वगैरह पुशिंग करना है तो हिटिंग बिहेवियर उस बच्चे में है, ओरल सेंसरी इश्यूज़ भी उस बच्चे में हैं। और स्कूल में जो कार्टून कैरेक्टर्स हैं तो वो एवरी टाइम सबके सामने कार्टून कैरेक्टर को इमिटेट करता है, उनके एक्शन को इमिटेट करता है। तो क्या करना चाहिए इस केस में? तो ये तो क्लियर हो गया, ये सारे सिम्टम adhd के ही हैं और इसका मैंने एक लाइव एग्जांपल अपने सामने देखा है। पूरे सेम सिम्टम जो है वो मैच करते हैं, च्यूइंग सेम उसको भी है, च्यूइंग का Oral sensory issue, hitting behaviour. तो adhd में क्या होता है ना, एज कंपैरिजन टू autism थोड़ा सा बच्चे का सोशलाइजेशन बहुत अच्छा होता है। मैं ये नहीं बोलूँगी अच्छा होता है, बहुत अच्छा होता है, ठीक होता है, वो सबके साथ इंटरेक्ट करना चाहते हैं। इसलिए तो वो क्या करते हैं कि एवरी टाइम हर किसी से इंटरेक्ट करना चाहते हैं और हर किसी के सामने जो भी उनके दिमाग में चल रहा है, चाहे वो टॉपिक वहाँ पे रिलेटेड है या नहीं है, यानी कि आउट ऑफ द सिचुएशन किन्हीं भी चीज़ों को दूसरे के सामने बोलते रहना, डिस्कस करते रहना, तो ये सब फीचर होते हैं adhd में। और सिटिंग तो थोड़ा कम होता है, मतलब डिस्टर्बेंस जहाँ भी जाएंगे तो डिस्टर्बेंस बहुत ज़्यादा करते हैं। ऑटिस्टिक बच्चे तो क्या होते हैं ना, अपने स्टीमिंग इश्यूज़ का में स्टीमिंग इश्यूज़ से परेशान करते हैं। जब जाते हैं पब्लिक में तो उनके स्टीमिंग इश्यूज़ से वो परेशान करते हैं। adhd में भी स्टीमिंग इश्यूज़ होते हैं, लेकिन सोशलाइजेशन इनका थोड़ा अच्छा होता है, तो सब हर किसी के साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं तो फिर वो सबको डिस्टर्ब करते हैं, क्योंकि प्रॉपर कन्वर्सेशन वो करेंगे नहीं, जो भी कुछ बोलेंगे वो आउट ऑफ द टॉपिक बोलेंगे। तो अब यहाँ पे ये बोल रही हैं कि वो कार्टून करेक्टर मतलब तो वो स्क्रीन टाइम उसको मिला हुआ है, तो adhd है या autism है, दोनों में ही अगर आप स्क्रीन टाइम बच्चे को देते हैं तो बच्चे स्क्रीन से जो भी कुछ देख रहे हैं उसको वो फ्री टाइम में इमिटेट करते रहते हैं। अर्नव भी ऐसा करता है, जो भी थोड़ा थोड़ा वो देखता रहता है। और उसका सोल्यूशन मैंने एक बार नहीं आपको कई बार बताया है कि जब भी आपको लगे कि बच्चा इस चीज़ को अब कॉपी कर रहा है, उस कंटेंट को यूट्यूब में से वहाँ पे फीचर आता है डोंट रिकमेंड कर दीजिए, सेटिंग कीजिए। ध्यान रखना है कि मेरा बच्चा फ़ोन में या टीवी में क्या देख रहा है, तो उस चीज़ से जैसे ही आपको लगे कि हाँ अब फिक्सेशन बढ़ रही है, उसको वहाँ से कट ऑफ कर दो। तो इससे क्या होगा कि ये सब चीज़ें नहीं होगी, फिर बच्चा जो है वो बिल्कुल फिक्सेशन, ये एक तरह की फिक्सेशन ही है ना, जो भी कंटेंट देखा उसको बार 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 रिपीट करना। तो अभी जस्ट एक मंथ हुआ है स्क्रीन बंद किए हुए, तो ये आपको रहेगी, इसमें टाइम लगेगा, स्क्रीन टाइम आप बिल्कुल बंद कर दीजिए, इसमें टाइम लगेगा, धीरे धीरे वो उस चीज़ को बिल्कुल भूल जाएगा। लेकिन adhd का क्या होता है, जैसे वो ये भूलेगा तो वो कुछ समथिंग और टॉपिक, इस तरह से लोगों को डिस्टर्ब करना, ये सब बिहेवियर adhd में रहते ही हैं। तो धीरे धीरे जैसे बच्चा मेच्योर होता है, अंडरस्टैंडिंग आती है, तो फिर ये चीज़ें जो हैं वो कंट्रोल होती हैं। तो तब तक थोड़ा सा आपको ये टॉलरेट करना पड़ेगा। सो स्क्रीन टाइम बिल्कुल बंद रखिए रखिए, स्कूल से निकालने की ज़रूरत नहीं है, मैं यही रिकमेंड करूंगी, हाफ टाइम कीजिए जिससे स्कूल को भी प्रॉब्लम ना हो और बच्चे का सोशलाइजेशन भी अच्छा रहे, क्योंकि इन बच्चों को एबीए थेरेपी की ज़रूरत होती है। तो डेफिनेटली ये सारे बिहेवियर जो हैं वो बिहेवियर सीखना ये स्कूल से भी तो हेल्प होगा। घर में बिठा के आप क्या करेंगे उसको, घर में नहीं बिठाना है, एबीए थेरेपी हो सके तो वो आप करवाइए, हाफ टाइम करवा दीजिए और ओरल सेंसरी इश्यूज़ को ट्रीट कीजिए। जो भी फिजिटिंग जो टॉयज़ आते हैं, च्यूइंग जो होते हैं या च्यूइंग फूड आइटम्स जो होती हैं वो आपको यूज़ करना है। माउथ का जो प्रेशर वाली एक्टिविटीज़ होती हैं वो आपको करनी है, उसी से बेनिफिट होगा। और घर पे भी इन चीज़ों को बोल के भी इन चीज़ों को करना है कि दिस इज़ बैड मैनर, जब भी कर रहा है बैड मैनर, बैड मैनर बेटा आपको नहीं करना है, बार बार रोकना है। जिससे क्या होता है ना, बच्चा कंफर्टेबली उस चीज़ को नहीं करता है, क्योंकि उसको पता है कि ये चीज़ जब मैं कर रहा हूँ तो बार बार उधर से मुझे टोका जा रहा है, तो समथिंग ये रॉन्ग है। हालांकि ये चीज़ कंट्रोल में नहीं होती है, उनके ओरल सीकिंग बिहेवियर होता है, तो बोल के भी करना है और एक्सरसाइजेस भी करनी है। तो चलिए नेक्स्ट कमेंट की तरफ। नेक्स्ट कमेंट है, वर्चुअल autism में भी सेंसरी इश्यूज होते हैं, बहुत कम चांसेस हैं गाइस। वर्चुअल autism में बच्चे का सेल्फ टॉक आपको दिख सकता है, लॉस्टिंग उसकी दिख सकती है, चिड़चिड़ापन, टेंट्रम दिख सकता है जब भी आप कोई भी काम करवाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि बार बार स्क्रीन की तरफ ही जाने का इनका मन करता है, तो कुछ इस तरह का बिहेवियर होता है। सेंसरी इश्यूज़ के चांसेस बहुत कम हैं क्योंकि वर्चुअल autism जो है वो न्यूरोलॉजिकल नहीं होता है। और सेंसरी इश्यूज़ क्या है, एक न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर ही है सेंसरी प्रोसेसिंग डिसऑर्डर, यानी कि जब ब्रेन जो है वो सेंसेस जो है वो जो ब्रेन से रिलेटेड है, हमारी पांचों सेंसेस ना, तो ब्रेन से रिलेटेड है, तो ब्रेन अफेक्टेड है तो हमारा जो सेंसरी प्रोसेसिंग डिसऑर्डर है वो होता है। तो वर्चुअल autism जो है वो न्यूरोलॉजिकल नहीं होता है, है ना, ये तो स्क्रीन से इंड्यूस होता है, तो सेंसरी इश्यूज होने के चांसेस इसमें बहुत कम है। नेक्स्ट है गाइज, नेक्स्ट कमेंट है, तीन साल का ये बच्चा है और उसको borderline जो है वो डिटेक्ट हुआ है, डायग्नोस हुआ है। उसकी कैचिंग पावर अच्छी है, लेकिन मतलब वो चीज़ों को अच्छी तरह से समझता है, तो कितना टाइम में जो है वो borderline autism जो है वो रिकवर हो सकता है। सो, इसका सबसे अच्छा तरीका यही है, borderline autism अगर डायग्नोस हुआ है तो कहीं ना कहीं चांसेस हैं वो वर्चुअल autism भी हो सकता है या सिंपल स्पीच डिले भी हो सकता है। इसलिए borderline जो है वो borderline मीन मीन्स कुछ कुछ सिम्टम्स बच्चे के बच्चे के अंदर autism के आते हैं, बाकी चीज़ें अच्छी होती हैं, उसकी सोशलाइजेशन होती है या समटाइम्स लैंग्वेज थोड़ा डिले होता है, नेम रिस्पॉन्स नहीं होता है, आई कॉन्टैक्ट नहीं होता है, और अगर देखो तो अंडरस्टैंडिंग या सोशलाइजेशन ये सब फीचर्स जो हैं वो समटाइम्स जो हैं वो अच्छे होते हैं। तो इसमें सबसे अच्छा तरीका यही है, कोई भी autism हो आप थेरेपी स्टार्ट कीजिए, नीड बेस्ड थेरेपी स्टार्ट करनी है। जब भी आप डायग्नोसिस कराने जा रहे हैं तो वहीं पे आप देखिए, यहाँ पे डिस्क्राइब नहीं किया है कि कौन-कौन से सिम्टम्स हैं उसमें। नीड बेस्ड आपको देखना है कि ऑक्यूपेशनल थेरेपी की ज़रूरत है, स्पीच थेरेपी की ज़रूरत है या फिर ए बी ए थेरेपी की ज़रूरत है, वो आपको थेरेपी करवानी है। और फिर आप देखिए थेरेपी करवाने के बाद जैसे ही आप थेरेपी स्टार्ट कर रहे हैं तो कितने जल्दी वो इम्प्रूवमेंट आ रही है। जनरली अब अगर आप थेरेपी करवाते हैं तो एक डेढ़ साल में आपको अच्छा खासा इम्प्रूवमेंट इन बच्चों में दिख जाता है। सो थेरेपी से ही ये चीज़ आप लोगों को पता चलेगी गाइस, थेरेपी ज़रूर स्टार्ट कीजिए। नेक्स्ट कमेंट है, मैम अगर वर्चुअल autism है और फाइव ईयर की एज में थेरेपी स्टार्ट करें तो फुल रिकवर हो सकता है। वर्चुअल autism में आप कभी भी थेरेपी स्टार्ट करो तो बच्चा फुली रिकवर हो ही जाता है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा एज ज़्यादा है। वर्चुअल autism जनरली मैंने अर्ली एजेस में देखा है, यानी कि दो तीन साल के बच्चों में, जब प्रॉब्लम ये होती है कि एक साल भी नहीं होता है, बच्चे के माइलस्टोन भी डेवलप नहीं हुए होते हैं और माइलस्टोन डेवलप होने के लिए बच्चे को टाइम भी नहीं दिया जाता है और उससे पहले उसको स्क्रीन इंट्रोड्यूस करवा दी जाती है, तब वर्चुअल autism होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं।
सो, अगर आपको लगता है virtual autism है तो डेफिनेटली एक साल क्या एक साल डेढ़ साल में थेरेपी के बाद बच्चे फुली रिकवर हो जाते हैं। और अगर नहीं हो रहे हैं स्क्रीन टाइम बिल्कुल बंद कर दिया एक डेढ़ साल से आप थेरेपी करवा रहे हैं और इम्प्रूवमेंट अगर इतनी फास्ट आपको नहीं दिख रही है तो कहीं ना कहीं फिर adhd या classic autism होने के चांसेस वहाँ पर बन जाते हैं। है मैम autism में बच्चे को ऑक्यूपेशनल थेरेपी कराना ज़रूरी है या एबीए थेरेपी कौन सी थेरेपी इन दोनों में से करवानी चाहिए? adhd में मेनली जो है वो एबीए थेरेपी काम करती है और autism में ये तीनों Therpies काम करती हैं, ऑक्यूपेशनल भी, एबीए भी और स्पीच थेरेपी भी, क्योंकि autism में तीनों ही तरह के इश्यूज आपको दिखते हैं, occupational, gross motor, fine motor, logical thinking, ये सब चीज़ें आपको दिखती हैं। सिटिंग टॉलरेंस नहीं होता है बच्चे में, स्पीच डिले होता है, लैंग्वेज इतनी अच्छी नहीं होती है, बिहेवियरल इश्यूज़ भी होते हैं। तो autism में मेरे हिसाब से तीनों ही Therpies जो हैं वो अच्छी तरह से काम करती हैं। और adhd में आपको ऑक्यूपेशनल और स्पीच थेरेपी की इतनी ज़रूरत नहीं होती है, उसमें एबीए थेरेपी ज़्यादा अच्छे से काम करती है। नेक्स्ट है, हाय कोमल, मेरे तीन साल आ, मेरा तीन साल दो महीने की बच्ची को 2.5 ईयर की एज में उसको माइल्ड autism डायग्नोस हुआ था। अब लगभग आठ महीनों की थेरेपी के बाद उसमें काफ़ी अच्छी इम्प्रूवमेंट है, काफ़ी एफर्ट्स किए इन्होंने। तो थेरेपिस्ट अभी बोल रहे हैं कि अभी उसमें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, ओनली स्पीच का ही प्रॉब्लम है उसमें। तो ये पूछ रही हैं कि क्या उन्हें अगर वो थेरेपी अभी बंद कर देती हैं तो क्या उसमें रिग्रेशन आ जाएगा, आ, मतलब आ, या कितने दिनों के तक उन्हें और थेरेपी चलानी चाहिए। तो ये चीज़ मैंने देखी है गाइस, इसका एक केस मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किया था, स्पीच डिले का केस, जिसके ऊपर मैंने एक प्रॉपर वीडियो बनाया था, जो मेरे हमारे ही फ्रेंड्स की बच्ची थी। तो उसमें भी क्या था, सारे सिम्टम्स उसमें अच्छे थे, मतलब बाकी सब चीज़ें उसमें अच्छी थी, टाइम के साथ अच्छी हो गई। तीन साल तक तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हुआ उसमें भी, नेम तो रिस्पॉन्स, आई कॉन्टैक्ट ये सब कुछ नहीं था। उन्होंने तो कोई थेरेपी भी नहीं करवाई थी, लेकिन तीन साल तक उसमें ओरल सेंसरी इशू भी थे, वो च्यू नहीं कर पाती थी। लेकिन आ, चार साल तक पहुँचते पहुँचते उसकी जो लैंग्वेज थी वो पूरी डेवलप हो गई थी और स्पीच बिल्कुल क्लियर हो गई थी। कहाँ वो तीन साल की एज में बिल्कुल कोई भी वर्ड क्लियर नहीं बोल पा रही थी। तो ऐसे भी एग्जाम्पल हैं, एग्जिस्ट करते हैं, मेरे सामने एग्जिस्ट किए हैं। तो ये चीज़ भी, वो ये केस भी ऐसा हो सकता है, क्योंकि आठ महीनों में इतनी अच्छी इंप्रूवमेंट आना ये कहीं ना कहीं स्पीच डिले का ही केस है। तो जनरली autism में तो आठ महीनों में क्या दो दो तीन तीन साल लग जाते हैं आपको इम्प्रूवमेंट देखने के लिए। तो ये कम महीनों में अगर इम्प्रूवमेंट दिख रही है तो कहीं ना कहीं स्पीच डिले का ही केस है। जो आ, उन्होंने उनका तो विदाउट थेरेपी ठीक हो गया था, लेकिन मैं फिर भी उनको रिकमेंड कर रही थी कि चांस मत लीजिए, थेरेपी करवाइए। तो अभी आपको रिग्रेशन अगर आप पूछ रही हैं तो रिग्रेशन ऐसा नहीं होता है। रिग्रेसिव autism के ऊपर मैंने वीडियो बनाया है, वो रिग्रेशन अगर होना है तो दो साल से पहले पहले वो रिग्रेशन हो जाता है, अपने आप हो जाता है। बच्चे का दो साल से पहले अच्छा खासा लैंग्वेज होता है, कुछ वर्ड्स होते हैं, कम्युनिकेशन होता है, और दो साल के बाद अपने आप रिग्रेसिव autism जिसको हम लोग बोलते हैं उसको भी क्योर नहीं किया जा सकता है।
तो ये चीज़ें नहीं होती हैं। थेरेपी के बाद जो चीज़ें आ रही हैं वो रिग्रेस नहीं होती हैं। तो ये चीज़ के लिए आप बिल्कुल भी मत डरिए। स्पीच थेरेपी अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है, फाइनेंशियली आप स्टेबल नहीं हैं, तो मैं यही रिकमेंड करूँगी कि आप घर पे ट्राई कीजिए। स्पीच थेरेपी छोड़ना नहीं है जब तक उसका लैंग्वेज नहीं आ रहा है, चार पाँच साल जितने जितना भी है टाइम, आपको स्पीच थेरेपी घर पे कराते रहना चाहिए। जो भी स्पीच की टंग जाओ और ये जो मसल की जो एक्सरसाइजेस होती हैं ये ट्राई करते रहना है और बच्चे को बुलवाते रहना है, वर्ड्स बुलवाने की कोशिश आपको करते रहनी चाहिए, ठीक है। बाकी इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है, रिग्रेशन बिल्कुल नहीं होगा। स्पीच थेरेपी आप घर पे कंटिन्यू कीजिए, ज़रूर बेनिफिट होगा आपको, क्योंकि वो कोऑपरेट तो कर रही होगी, सिटिंग उसकी अच्छी होगी, आपको सुन रही होगी। बाकी सिम्टम जैसे ये बोल रहे हैं कि कोई थेरेपिस्ट ने बोला कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो घर पे आप कैरी ऑन कर सकते हैं इसको। नेक्स्ट है, क्या सब ऑटिस्टिक बच्चे स्कूलिंग कंप्लीट नहीं कर पाते हैं? क्या हाई फंक्शनिंग बच्चे ही लाइफ में सक्सेसफुल होते हैं या इंडिपेंडेंट होते हैं? तो ये ऐसा बिल्कुल नहीं है गाइस। ये माना कि जो हाई फंक्शनिंग ऑटिस्टिक बच्चे होते हैं अकेडमिक उनका अच्छा होता है, लेकिन फिर भी स्कूल में उनको इश्यूज़ आते हैं, बिहेवियरल इश्यूज़, सेंसरी इश्यूज़ की वजह से प्रॉब्लम आती है, तो उनके लिए भी मुश्किल होता है कई बार करना। तो ये ये इस दृष्टि से आप मत देखो कि हाई फंक्शनिंग है या मतलब दूसरे बच्चे हैं तो स्कूलिंग में मतलब सबको बिहेवियरल की वजह से प्रॉब्लम आती ही आती है। तो और ऐसे भी बच्चे हैं आपने देखे होंगे, मैंने भी देखा है स्कूल में जो हाई फंक्शनिंग नहीं है लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा लॉस्ट रहते हैं, तो स्कूल में उनको कोई इशू नहीं आता है, वो पढ़ेंगे नहीं, लिखेंगे नहीं, कुछ नहीं करेंगे, लॉस्ट रहेंगे, लेकिन पूरा दिन बैठे रहेंगे। तो तो क्या बोलोगे आप, क्या वो आ, मतलब वो अपनी स्कूलिंग कंप्लीट कर रहे हैं फिर उसका भी कोई बेनिफिट नहीं है। मेन चीज़ यही है, लॉजिकल थिंकिंग कितना है, अकेडमिक कितना पिकअप कर पा रहे हैं। और इंडिपेंडेंट होने की बात अगर आप कर रहे हैं तो मेरा बेटा भी हाई फंक्शनिंग ऑटिस्टिक autism में नहीं आता है, उसको इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी का भी प्रॉब्लम है, माइल्ड इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी का, फिर भी वो अपनी लाइफ में कितना इंडिपेंडेंट अभी तक हो चुका है, भगवान करे आगे भी वो और इंडिपेंडेंट हो सके, कितने अच्छे रिजल्ट हमको दिख रहे हैं उसमें। तो ये लेबल आप मत लगाओ कि हाई फंक्शनिंग में इंडिपेंडेंट हो, हो सकते हैं या हाई फंक्शनिंग नहीं है तो दूसरे में माइल्ड मॉडरेट में इंडिपेंडेंट नहीं हो सकते हैं, ऐसा नहीं है गाइस। ये आगे की जो जर्नी है वो बिल्कुल डिपेंड करती है कि हम कितना एफर्ट लगा रहे हैं और बच्चे के साथ हमारा कैसा कनेक्शन है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। जब अगर कनेक्शन आपके और आपके बच्चे में सही है तो धीरे धीरे काफ़ी आगे भी जो है वो autism है तो भी थ्रू आउट द लाइफ बच्चे में इम्प्रूवमेंट आती रहती है। ऐसा नहीं है कि हाँ चार पाँच साल, सात साल, आठ साल तक ही वो इम्प्रूवमेंट आएगी। हमने भी देखा है अर्नब में धीरे धीरे वो जो चीज़ें वो छोटी एज में नहीं कर पाता था अब वो आसानी से कर पा रहा है। तो एज के साथ जो नॉर्मल बच्चा पाँच साल में कर रहा है, हमारे बच्चे दस साल में उस चीज़ को कर पाते हैं, लेकिन इम्प्रूवमेंट चलती जाती है। तो हम ये नहीं बोल सकते कि हाई फंक्शनिंग ही इंडिपेंडेंट होते हैं, दूसरे भी हो सकते हैं। अगर मेरा बच्चा इंडिपेंडेंट होता है कल को तो वो तो हाई फंक्शनिंग नहीं है।
तो यहाँ पे आप देखिए टाइम के साथ उसके बिहेवियर में भी काफ़ी अच्छी इंप्रूवमेंट आ रही है। तो अभी आप यहाँ पे साइड में स्क्रीनशॉट भी देख सकते हैं, वीडियो देख सकते हैं, मैं लगाऊंगी इधर। बर्थडे पार्टी में, किसी भी फंक्शन पार्टी में वो कितने अच्छे से अभी जाता है, कुछ पता नहीं लगता है अभी कि उसमें कुछ प्रॉब्लम है। तो ओनली कम्युनिकेशन और लैंग्वेज में प्रॉब्लम है। तो ये सब चीज़ें मुझे नहीं लगता कि ओनली हम लोग हाँ, ये सोचें कि हाई फंक्शनिंग में ही हो सकता है। रही स्कूलिंग की बात तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मेरे बच्चे के लिए भी अकेडमिक डिफ़िकल्ट हो रहा है, इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाया था। तो होम स्कूलिंग भी हम लोग कर सकते हैं, बाकी दूसरी जितनी क्लासेस हैं, स्पोर्ट्स है, म्यूज़िक है और सारी एक्टिविटीज़ में हम बच्चों को डाल सकते हैं। तो स्कूलिंग के बारे में आप ये मत सोचिए कि कंप्लीट कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं। बिहेवियरल इश्यूज़ और सेंसरी इश्यूज़ की वजह से एक्चुअली स्कूल में प्रॉब्लम आती है इनको, बाकी तो ये लेबल हम लोग नहीं रख सकते। नेक्स्ट है, दी आपने अर्नव की थेरेपी कब स्टार्ट की थी, क्या अब भी अर्नव की Therpies चल रही हैं और Therpies कब तक करवानी होती हैं? क्योंकि कुछ सिटीज़ में थेरेपी नहीं है और आउटर एरिया में रखकर थेरेपी करवाना बहुत टफ है, डेफिनेटली बहुत मुश्किल होती है। अर्नव को जब डायग्नोसिस हुआ था उसका टू एंड हाफ ईयर में, और उसी टाइम पे वन मंथ के विदिन हम लोगों ने थेरेपी स्टार्ट कर दिया था उसका फर्स्ट ऑक्यूपेशनल थेरेपी, और उसके कुछ सात आठ महीने के बाद फिर स्पीच थेरेपी स्टार्ट किया था, क्योंकि वो स्पीच में बिल्कुल भी कोऑपरेट नहीं करता था, बहुत ज़्यादा हाइपर एक्टिव था। तो हमें बोला गया था कि आप थोड़ा ऑक्यूपेशनल थेरेपी में उसको सेटल कीजिए, फिर स्पीच थेरेपी स्टार्ट कीजिए। और फिर टू एंड हाफ ईयर की एज से लेके सेवन ईयर की एज तक हम लोगों ने उसकी थेरेपी करवाई है, ऑक्यूपेशनल और स्पीच थेरेपी। क्योंकि सेवन ईयर के बाद मुझे लगा था कि अभी जो है जितना थेरेपी से उसको बेनिफिट होना है वो हो चुका है और अभी मुझे घर पे एफर्ट करना चाहिए, क्योंकि तब स्कूल भी स्टार्ट हो चुका था, थेरेपी में आना जाना वो टाइम भी थोड़ा सा ज़्यादा फिर वेस्ट होता है और थेरेपी में फिर कुछ इतना खास हो भी नहीं रहा था। तो तब तक उसने काफ़ी चीज़ें भी सीख ली थी, तो मुझे अब फिर कॉन्फिडेंस आ गया कि अभी हम लोग घर पे उसको कर सकते हैं। तो मुझे भी यही लगता है कि इतनी एज तक, सेवन एट ईयर्स की एज तक थेरेपी एनफ होती है, आ, उसके बाद इतना ज़्यादा मुझे नहीं लगता कि ज़रूरत पड़ती है। आ, कुछ लोग करवाते हैं जो फाइनेंशियली स्टेबल हैं, वो दस साल बारह साल तक भी कराते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि असली जो थेरेपी का नाम ही अर्ली इंटरवेंशन है। अर्ली इंटरवेंशन तो इवन फाइव सिक्स ईयर तक ही होता है, तो सेवन एट ईयर्स तक एनफ है इतना। बाकी फिर इंपॉर्टेंट है कि फिर यही है कि फिर इंपॉर्टेंट है कि थेरेपी अगर बंद किया है तो फिर घर पे बाकी सारी चीज़ों के ऊपर काम करना पड़ता है आपको, आउटिंग, सोशलाइजेशन, फिर उसकी लैंग्वेज के ऊपर फिर भी आपको कंटिन्यूसली वर्क करना है, अकेडमी के ऊपर आपको कंटिन्यूसली वर्क करना है, फिर जो सोशल बिहेवियर है ये सब चीज़ों के ऊपर आपको फोकस करना है। तो और बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो थेरेपी तो एक तरह से अभी तक फिर चलती ही आ रही है, अभी घर पे ही थेरेपी चल रही है फिर ये, है ना।
तो इसी तरह का है। तो जो प्रोफेशनल थेरेपी है वो सेवन एट ईयर्स तक I think enough है। बाकी एक और क्वेश्चन आता है कि आप मुझसे कांटेक्ट कैसे कर सकते हैं। तो मेरा Instagram में भी अकाउंट है और फेसबुक में अभी रिसेंटली मैंने फेसबुक पेज स्टार्ट किया है, जिसमें मैं जो इनिशियल के मेरे वीडियोस हैं, स्टार्टिंग के वीडियोस हैं, वहाँ से मैंने वीडियोस डालना स्टार्ट किए हैं। जो मेरे पुराने वीडियोज़ हैं तो दो साल पहले मैंने इनिशियली अपनी जर्नी जो शेयर की है, तो अगर आप इनिशियली देखना चाहते हैं मेरी जर्नी कैसी थी तो वहाँ पर आप जुड़ सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बाकी Instagram में आप जुड़ सकते हैं, फेसबुक में भी आप जुड़ सकते हैं, दोनों ही लिंक आपको कमेंट बॉक्स में मिल जाएंगे। वहाँ पे आप अपनी क्वेरीज जो है वो टेक्स्ट कर सकते हैं या वॉइस मैसेज कर, कर सकते हैं, वहाँ पे भी मैं रिप्लाई करती हूँ। इवन आप वीडियोस भी शेयर कर सकते हैं। बहुत खुशी की बात है, अभी जस्ट मुझे कल ही एक Instagram पे कॉल आया था, कॉन्ग्रेचुलेशन वंस अगेन उनको। तो उनका मैंने I think डेढ़ दो साल पहले मैंने वो वीडियो देखा था बच्चे का, तो उस टाइम पे उन्होंने मुझसे पूछा था कि आपको क्या लग रहा है, उसको autism है या नहीं। तो उस टाइम पे मैंने मेंशन किया था कि मुझे नहीं लग रहा है, मेरे यही वर्ड्स थे, मुझे नहीं लग रहा है कि इसको autism है। तो अभी कल उनका कॉल आया सरप्राइजिंगली, तो आ, उन्होंने बताया कि वो अभी पूरी तरह से फुली रिकवर हो चुका है। बहुत खुश थी वो, उन्होंने अपनी हैप्पीनेस मेरे साथ शेयर की, मुझे भी बहुत अच्छा लगा, तो काफ़ी मोटिवेट किया, मुझे भी अच्छा लगा कि कम से कम हमारी autism जर्नी से किसी को बेनिफिट हुआ और अच्छा लगा कि हाँ अभी मैं प्रिडिक्ट कर पा रही हूँ देख के, वीडियो देख के। तो उस टाइम उनको भी अच्छा लगा जब मैंने ये चीज़ें बोली और मुझे खुद को भी अच्छा लगा कि चलो जो मैंने प्रिडिक्ट किया वो सही हो गया। ज़रूरी नहीं है हर टाइम मेरी प्रिडिक्शन सही ही हो, तो काफ़ी अभी तक दो तीन केसेस में मैंने प्रिडिक्शन किया तो अभी तक सही निकला है। ऑब्वियसली यार इतने सारे केसेस अपनी कॉलोनी में भी हैं, थेरेपी सेंटर्स में देखे हैं, और आप लोगों के कमेंट्स को भले ही मैं रिप्लाई ना करूं, हर कमेंट को मैं डीपली बहुत बहुत अच्छे तरीके से समझती हूं, अंडरस्टैंड करती हूं, पैटर्न देखती हूं कि डिफरेंट डिफरेंट बच्चों में आ, किस तरह के सिम्टम्स आ रहे हैं, किस तरह के चेंजेस आ रहे हैं, तो वहाँ से भी चीज़ें फिर समझ में आती हैं कि हाँ autism जो है वो उसका पैटर्न डिफरेंट डिफरेंट बच्चों में कैसा होता है, तो वहाँ से भी हम लोगों को ज़्यादा नॉलेज मिलता है। So once again congratulation dear, भगवान सबको ऐसी ही खुशी दे जैसी कि आपको मिली है। सो so, अब इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं गाइस। मैं कोशिश करूंगी एवरी संडे लाइव आने की। अभी मुझे लाइव का कोई आइडिया है नहीं है, मैं सीख रही हूँ थोड़ा सा। अगर संडे को, एवरी संडे को मैं लाइव आती हूँ तो कम से कम वहाँ पे मैं कमेंट्स का रिप्लाई कर सकती हूँ। लिख के कमेंट का रिप्लाई करना बहुत मुश्किल हो जाता है मेरे लिए, क्योंकि अभी जैसे अर्नव बढ़ रहा बड़ा हो रहा है, मैं और ज़्यादा बिजी हो रही हूँ। अकेडमिक है, उसका जो म्यूज़िक है उसके ऊपर हम लोग काफ़ी अभी ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं, वहाँ पर भी मुझे उसे असिस्ट करना पड़ता है, तो टाइम नहीं मिलता है। वीडियो भी अभी काफ़ी लेट आते हैं, तो यही कोशिश रहेगी मेरी कि लाइव मैं स्टार्ट करूं सो that every Sunday मैं आप लोगों के साथ जुड़ सकूं। सो so, इस वीडियो को अभी मैं यहीं पे एंड करती हूँ। अगर और क्वेरीज हों तो ये वीडियो में आप ज़रूर कमेंट कीजिएगा। सो so, इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.